सुगम्य भारत अभियान समाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्राले के दिभ्यांग जन्शशक्तिकरण विभाग का राष्टिव्यापी महत्पूर्ण अभियान है समाजिक और आर्थिक विकास के समान औसरों तक सुगम पहुच को मुहिया कराना समावेश प्राप्त करने की कुंजी है जो समाज के सभी बर्गों की समान भागेदारी को बढ़ावा देती है इस महत्पूर्ण विशय पर समाजिक न्याय और अधिकालिता मंत्राले पकुवी काम कर रहा है एक सुगम्य सरकारी भवन वह होता है जहां एक दिद्व्यांग व्यक्ति बिना किसी बाधा और परिशानी के प्रवेश कर सके साथ ही इसमें उपलब्द सुविधाओं का इस्तेमाल दूसरों की मदद के बिना भी कर सके रालधानी दिल्ली के जिन सुगम्य भवनों की हम बात कर रहे हैं उनमें प्रमुक तौर पर विज्यान भवन, निर्मान भवन, लाल बहादूर शास्त्री मेमोरियल, राजकी और सर्वोदय कन्या विद्याले रजोकरी, सब्दरजंग अस्पताल और सुन्दर नर्शरी सामिल हैं यहाँ दिव्यांग जनों के लिए वो तमाम सुविधाएं उपलब्द कराई गई हैं जिसकी अवश्यक्ता उन्हें रोजमर्रा के जीवन में पढ़ती हैं अस्पतालों में दिव्यांग जनों की सुविधाओं की बात की जाए तो दिल्ली के सफतर जंग अस्पताल में ज्यादातर सुविधाएं सुनिश्चित की गई हैं यहां टेक्टाइल टाइल्स या फ्लोरिंग है जो दृष्टी बाधित लोगों को अस्पताल में प्रवेश द्वार से लेकर उसके भीतर तक ले जाने में मदद करता है जहां उन्हें काउंटर पर बादचित करने में कोई दिक्कत ना हूँ निर्मान भवन में दिव्यांग जनों की सुविधाओं की बात करें तो प्रवेश द्वार, लिफ्ट तथा प्रसाधन जैसी सुविधाएं शामिल है निर्मान भवन में दिव्यांग जनों के लिए पार्किंग को सुगम्य बनाया गया है यहां वे आसानी से अपने साधन पार्क करके अपने आफिस तक पहुँच सकते हैं पार्किंग के बाहर से लेकर भवन के भीतर हर जगह पर दिव्यांग जनों की मदद के लिए कर्मचारी तत पर रहते हैं यहां बने सौचाले में परियाप्त स्पेस हैं ताकि कोई दिव्यांग वील्चेर के साथ ही उसमें प्रवेश कर सके सौचाले के भीतर की सभी सुधाएं विशेश रूप से दिव्यांग जनों को ध्यान में रखकर पैरामीटर के हिसाब से बनाई गई है लाल बहादुर शात्री मेमोरियल और विज्यान भवन में दिव्यांग जनों के लिए जिन सुविधाओं को मुहिया कराया गया है वे निशित रूप से विशुष तरिया हैं इन भावनों में दिव्यांग जनों के लिए मवजूद लिफ्ट में वीलचेयर बाउंड के लिए उपियुक्त उचाई पर हैंड्रिल्स और कंट्रोल पैनल भी लगाए गए हैं लिफ्ट की और जाने वाले रास्ते स्पर्ष्णिया फर्ष द्वारा सुशजित किये गए हैं जिसके सहारे त्रिष्टी बाधित आसानी से लिफ्ट तक पहुँच सके इन एतिहासिक इमारतों में दिव्यांग जनों के लिए अभूध पूर्वकारी किया गया है और सुगमता की दिशा में भविश्य के बुनियादी धाचे को मजबूत करने के दिशा में एक सशक कदम बढ़ाया गया है